बिहार के पूर्वी चंपारण में आई बाढ़ की यह तस्वीर इस बात के सबूत है कि बिहार में बाढ़ के विकराल रूप का कहर लोग झेलने के लिए विवश हो रहे हैं। बाढ़ की त्रासदी की यह तस्वीर देखकर आपको लग जाएगा कि बाढ़ ने इलाके को तहस नहस कर दिया है। बाढ़ की त्रासदी की यह तस्वीर एक्सक्लूसिव है, जो मोतिहारी से सामने आई है। इस तस्वीर में देखिए कि बाढ़ की प्रचंड वेग की वजह से नदियाँ कटाव कर रही है और इस कटाव में कई घर विलीन हो रहे हैं। नदी के कटाव की वजह से देखते ही देखते एक इमारत नदी में जमींदोज हो गई। महज 18 सेकंड के इस वीडियो में देखिए कि कैसे एक पक्का मकान नदी की धारा में किस तरह जल समाधि ले रहा है।
दू मिनट हो गल
चल जाए धन।
हाँ खींच लेनी।
आपको बता दें कि लगातार हो रही बारिश से पूर्वी चंपारण की सभी नदियाँ खतरे के निशान से ऊपर बह रही हैं। नतीजतन बाढ़ की वजह से नदी के पानी की तीव्रता काफी खतरनाक हो गई है। मोतिहारी के सुगौली इलाके से गुजरने वाली इस सिकरहना नदी में दर्जनों घर नदी के कटाव की चपेट में आ गए हैं और लोग बेघर हो रहे हैं। आपको बता दें कि यह तस्वीर भी सुगौली प्रखंड के भवानीपुर पंचायत के उत्तरी छपरा बहास की है, जहां तिनका तिनका जोड़कर घर बनाया गया था, पर इस बार की बाढ़ ने उसे अपने आगोश में ले लिया। इस बार की बाढ़ की हालत से प्रशासन बेखबर है। घर द्वार से लेकर पुल पुलिया बाढ़ की चपेट में बह रही है। यह तस्वीर छौड़ादानो प्रखंड की है, जहां सड़क के बीच बने पुल बाढ़ की चपेट में दह गया है। इलाके की तबाही की यह तस्वीर देखने से आपको पता चल जाएगा कि अभी तक प्रशासनिक मदद भी लोगों तक नहीं पहुंची है, जबकि बाढ़ विकराल है। नेपाल में भारी बारिश के साथ ही बिहार के चंपारण में भी मानसून की बारिश ने भारी तबाही मचा रखी है। लोग बेघर हो रहे हैं, बाढ़ से बचने के लिए इलाका खाली कर रहे हैं, पर अभी तक सरकार लोगों तक राहत लेकर नहीं पहुंची है और लोग जार बेजार हो रहे हैं, लोग त्राहिमाम कर रहे हैं। अब बाढ़ के इस विकराल रूप को देखकर लोग डरे सहमे हैं। यह ग्राउंड रिपोर्ट है जो मोतिहारी के छौरादानो और सुगौली से आई है। इन तस्वीरों को देखने से आपको लग जाएगा कि बाढ़ की विनाशकारी लीला कितना है।
खुलासा के लिए मोतिहारी से अरविन्द कुमार की ये खास रिपोर्ट।